हेलो दोस्तों, मेरा नाम है कुणाल। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, एप्पल ने अपने आईफोन सीरीज़ के जितने भी आईफोन 8 के लाइनअप के ऊपर के डिवाइस थे, उन सभी को iOS 16.2 का अपडेट रोल आउट कर दिया है। मीन्स आप सभी को मिल चुका अपडेट। लेकिन दोस्तों, इस अपडेट में क्या कुछ चेंज हुआ है, मैं आपको आज के वीडियो में बताऊंगा। वीडियो को आप लास्ट तक देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो आप लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल नोटिफिकेशन भी ऑन करिएगा, क्योंकि मैं हमेशा अनबायस्ड रिव्यू डालता रहता हूँ। आप इस मेरे वीडियो को शेयर जरूर करिएगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, बात करें इस अपडेट में क्या कुछ नया है, तो दोस्तों हम लोगों को इस चीज़ का बहुत बेसब्री से इंतजार था कि कब 16.2 रोल आउट हो, क्योंकि 16.2 में कुछ ऐसे चेंज किए गए हैं जिसका हमें बहुत बेसब्री से इंतज़ार था। और वो चेंज है दोस्तों नेटवर्क रिसेप्शन, यानी अब 4G नहीं, अब आप 5G भी यूज़ कर सकते हैं। पहले क्या था दोस्तों, ये 5G सपोर्टेड डिवाइस था, बट इसमें 5G काम नहीं करता था क्योंकि ये लॉक था। लेकिन फाइनली इस अपडेट में इसको हटा दिया गया है और अब फाइनली हम लोग 5G यूज़ कर सकते हैं। आपको मैं दिखा देता हूँ कैसे आपको चेक करना है। तो आप सेटिंग में जब जाइएगा तो यहाँ पे आप मोबाइल डेटा में जाइए और मोबाइल डेटा ऑप्शन आपको दिखेगा। यहाँ पे आपको वॉइस एंड डेटा दिखेगा। जैसे यहाँ पे LTE है, क्योंकि मेरे एरिया में अभी 5G रोल आउट नहीं हुआ है, 5G यहाँ पे नहीं अवेलेबल है। लेकिन अगर आप बड़े शहरों में हैं तो ऐसे लगभग 50 सिटी ऐसे हैं जहाँ पे जियो ने या एयरटेल ने भी 5G लॉन्च कर दिया है, तो वहाँ पे आप यूज़ कर सकते हैं बहुत अच्छी तरीके से, कोई इशू नहीं होगा। तो फ़िलहाल तो मैं LTE ही हूँ रखूँगा। और आपको आपके एरिया में 5G है तो 5G ऑटो रख लीजिए, अदरवाइज़ 5G ऑन कर लीजिए, आपकी मर्ज़ी है। और ये तो हुआ पहला इम्पॉर्टेंट चेंज। दूसरा चेंज है दोस्तों, वो है आपके एप्पल म्यूज़िक में। एप्पल म्यूज़िक में क्या है कि पहले जैसे आप गाना सुन सकते थे, केवल गाना सुन सकते थे, लेकिन अब क्या ऑप्शन आपको ऑप्शन है, अब आप गाने के साथ गा भी सकते हैं। मीन्स ये जो ये वोकल का वॉल्यूम है ये बढ़ रहा है और आप इसको बिल्कुल जीरो कर दीजिए तो ये क्या हो जाएगा, केवल म्यूज़िक हो जाएगा और इससे आप गा सकते हैं। बट हाँ दोस्तों, यहाँ पे लिरिक्स चल रहा है, आप गा सकते हैं, बट आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है, आप रिकॉर्ड नहीं कर सकते हैं। तो ये हो गया दूसरा चेंज। पहला 5G, सेकंड Apple Sing, means अब आप गाना गा सकते हैं। ये बहुत बड़ा चेंज तो नहीं कहूँगा क्योंकि रिकॉर्ड करने का ऑप्शन रहता तो बहुत अच्छी बात होती। और आपके पास ऐसे कई सारे ऐप्स हैं जहाँ पे आप गाने को रिकॉर्ड कर सकते हैं, मीन्स कैरियोके में। लेकिन इसमें है फ़िलहाल कि अब आप सुन भी सकते हैं गाना, प्लस गाना साथ में गा सकते हैं लिरिक्स देखकर, जो कि अच्छी बात है, ठीक बात है।
अब तीसरा जो चेंज है वो एक ऐप है जिसका नाम है फ्री फॉर्म। दोस्तों इस ऐप की बात की जाए तो ये क्या है, एक एंडलेस कैनवस है। इसमें क्या होता है, हम जैसे मेरा एक डिवाइस है, मेरे फ्रेंड का एक डिवाइस है और कई सारे ऐसे डिवाइस होंगे जिनको हम लोग साथ में, ज़रूरत नहीं है कि हम लोग एक ही वाईफाई नेटवर्क पे कनेक्ट हो। अगर सबका अलग-अलग वाईफाई भी नेटवर्क है तो हम लोग ईजिली कोलेब्रेशन कर सकते हैं। आप यहाँ पे जाइएगा, आपको यहाँ पे कोलैबोरेट करने का ऑप्शन मिलेगा। तो देखिए कोलैबोरेशन का है ऑप्शन रहता है, आप आराम से दोस्तों के साथ मिलकर कोलैबोरेट कर सकते हैं और कुछ भी ड्राइंग वगैरह ईजिली कर सकते हैं। आप कुछ भी मान लीजिए एक टाइम पास है बहुत अच्छा सा, जैसे मैं इस पर कुछ बनाया, दूसरा डिवाइस रहेगा उस पर वो चीज़ तुरंत आ जाएगा, फिर वो कुछ बनाएगा मेरे पे आ जाएगा। तो एक तरह से टाइम पास है, इंजॉयमेंट के लिए अच्छा चीज़ है। तो ये हो गया आपका तीसरा चेंज। चौथा चेंज है दोस्तों, मैं आपको दिखा देता हूँ। चौथा चेंज है आपकी सेटिंग में आप जब जाइएगा तो यहाँ पे आपको अपने नाम पे टैप करना है और यहाँ पे देखिए आईक्लाउड का ऑप्शन है, इस पर आप टैप करिए और यहाँ पे नीचे जाइएगा तो आपको मिलेगा एडवांस डेटा प्रोटेक्शन। दोस्तों ये क्या है एडवांस डेटा प्रोटेक्शन, मैं आपको बता देता हूँ। फिलहाल ये इंडिया में तो अवेलेबल नहीं है, आप यूएस या अदर कंट्री में अवेलेबल है। इसमें क्या होता है कि इसमें एंड टू एंड इंक्रिप्शन है पूरी तरह से। मीन्स अगर आपको, अगर आप ऑन करते हैं इस चीज़ को तो इससे क्या होगा कि आपको एक की मिलेगा, वो की सिर्फ और सिर्फ आपके पास होगा। मान लीजिए अगर आपका डेटा कहीं पे भी लॉस्ट हो गया, मीन्स आप इस की को भूल गए, तो आप कभी भी इसको वापस नहीं ला सकते हैं। यहाँ तक कि एप्पल भी इसको वापस नहीं ला सकता डेटा को आपका, क्योंकि ये एंड टू एंड इंक्रिप्शन है पूरी तरह से। उसमें आपको एक पास ही की रहेगा और वो की का इस्तेमाल करके ही आप अपना डेटा को रिटेन कर सकते हैं। अदरवाइज़ अगर आप वो की भूल गए तो आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है कि आप, आप अपना डेटा वापस ला सकें। खैर देखिए, ये डेटा प्रोटेक्शन के लिए तो बहुत अच्छी चीज़ है। आपके पास बहुत इंपॉर्टेंट डेटा है तो आप इतना तो कम से कम ध्यान दीजिएगा ही कि आप इस की को ना भूलें। और सबसे बड़ी बात है कि अब ये पूरी तरह से प्रोटेक्ट है, एप्पल तक को भी नहीं पता रहेगा कि आपके डिवाइस में क्या डेटा था या कुछ भी है। इससे पहले क्या था कि अगर आप कोई, आप कोई पैक वगैरह ले लेते हैं, एप्पल केयर प्लस कुछ भी ले लेते हैं, तो आपका डेटा लॉस्ट होता था तो आप उसको वापस ला सकते थे। लेकिन इसको ऑन करते के साथ इन सारे चीज़ों में device backup, message backup, iCloud drive, notes, photo, reminder, Safari browser, Siri shortcut, voice memos, wallet passes, ये सारे चीज़ों का डेटा जो है सिर्फ और सिर्फ आपके पास रहेगा। की आपके पास रहेगा, आपको जब ज़रूरत होगा आप की का डाल यूज़ करके आप सारा डेटा वापस पा सकते हैं। लेकिन अगर की भूल गए मीन्स कोई ऑप्शन नहीं है, आप एप्पल केयर में जाइएगा चाहे कहीं भी जाइएगा आपका वो चीज़ वापस नहीं आएगा। तो ये बेस्ट है क्योंकि ये पूरी तरह से सिक्योर कर देता है आपके डेटा को।
और दोस्तों बात की जाए बैटरी की, तो देखिए दोस्तों एक सप्ताह हो चुका है, तो मैंने बैटरी बैकअप में देखा है, वैसा तो मुझे कोई चेंज नहीं लगा है, बट कह सकते हैं कि हाँ battery backup is slightly better. मुझे ड्रेन वैसे पता नहीं चल रहा है बहुत ज़्यादा हैवी ड्रेन हो रहा है। मीन्स एक दिन तो आराम से आप मीडियम यूज़ करके आप आराम से एक दिन तो चला सकते हैं। अगर आप गेमिंग वगैरह बहुत करिएगा तो हाफ डे एटलीस्ट चल ही जाएगा, और एक्सटेंसिव गेमिंग करिएगा तो तीन चार घंटा चल जाएगा। लेकिन मेरा मीडियम यूज़ है तो इसलिए मैं आपको इतना बता सकता हूँ कि बैटरी बैकअप भी अच्छा है। और बाकी बात की जाए अदर फीचर की, तो एक फ़ीचर है जैसे कि अगर आप मैसेज में जाते हैं तो जैसे अब आप जेस्चर का इस्तेमाल कर सकते हैं। वो जेस्चर क्या है, हम लोग पहले क्या करते थे, सेलेक्ट करने के लिए हम लोग को यहाँ पे टैप करना था, यहाँ पे आप सेलेक्ट करने के लिए जैसे यहाँ से आप सेलेक्ट मैसेज पे टैप करते थे। लेकिन अब आप टू फिंगर यूज़ करिए, आपको जस्ट दो फिंगर है, आपको ऐसे करना है, बस देख रहे हैं, ऐसे कर दीजिए, आप आराम से मैसेज को सिलेक्ट कर सकते हैं और ऐसे फ़ोटो को भी सिलेक्ट कर सकते हैं। तो ये हो गया जो कि iPhone 13 तक के यूज़र्स के लिए है, उन सबको फीचर। देखिए iPhone 14 यूज़र्स को इंडिया में फ़िलहाल इमरजेंसी एसओएस सैटेलाइट के थ्रू वो एक नया आया है 16.2 में, लेकिन फ़िलहाल इंडिया में अवेलेबल है नहीं वो से फीचर, तो इसलिए उस पर बात करने का मतलब नहीं है। लेकिन हाँ, उस पर आपको एक फ़ीचर मिलेगा कि आप अगर यूएस और कनाडा में रहते हैं तो आप वहाँ पे इमरजेंसी एसओएस सैटेलाइट के थ्रू यूज़ कर सकते हैं। और एक और फीचर है जो कि iPhone 14 सीरीज़ के मीन्स प्रो डिवाइस के लिए है, जिसमें आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले मिलता है कि उसमें एक ऑप्शन आया है कि अब आप जैसे पहले क्या था, ऑलवेज ऑन डिस्प्ले करने पे भी आपका जो पीछे का वॉलपेपर रहता था वो हल्का सा डीम होता था, जो कि बैटरी खाता था। लेकिन अब क्या है कि आपको पूरी तरह से आप वॉलपेपर ऑफ कर सकते हैं या ऑन कर सकते हैं, आपकी मर्जी। दोस्तों मेरे पास प्रो मॉडल है नहीं तो मैं आपको बता नहीं सकता हूँ, लेकिन उसमें आप ऑप्शन है कि अब आप जो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले है आप उसको केवल ऑलवेज ऑन डिस्प्ले यूज़ करना चाहते हैं या फिर वॉलपेपर के साथ यूज़ करना चाहते हैं, ये आपकी मर्जी है, आप ये सेट कर सकते हैं। तो एटलीस्ट थोड़ा सा भी बैटरी में ज़रूर बचेगा। दोस्तों यही था वीडियो। वीडियो कैसा लगा दोस्तों जरूर बताइएगा। आपको कोई डाउट या क्वेरी होता है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो आप लाइक जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लीजिएगा ताकि मैं कोई भी वीडियो डालूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिले। दोस्तों मैं हमेशा अनबायस्ड रिव्यू देता हूँ, जो है मैं वही दिखाऊंगा, कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं, कुछ भी अपने से नहीं। तो दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। और दोस्तों हाँ, मैं मैंने अपने चैनल में प्लेलिस्ट भी बना ली है, आपको अगर इस फ़ोन से रिलेटेड कोई अदर वीडियो देखनी है तो आप मेरे प्लेलिस्ट विजिट करके देख सकते हैं। और मैंने कई सारी प्लेलिस्ट बनाई है, आप विजिट करके आराम से देख सकते हैं। थैंक यू दोस्तों, देखने के लिए थैंक यू सो मच. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।